क्वेश्चन नंबर वन, भारत ने किस वर्ष सोवियत संघ के साथ मित्रता की संधि पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शन ए 1970, ऑप्शन बी 1971, ऑप्शन सी 1972, ऑप्शन डी 1975। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 1971। क्वेश्चन नंबर टू, नई अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था एलडीसी का पूर्ण रूप क्या है? ऑप्शन ए कम से कम विकसित देश, ऑप्शन बी कानूनी रूप से विकसित प्रतिपक्ष, ऑप्शन सी कम से कम विकासशील देश, ऑप्शन डी कानून का विकास करने वाले देश। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए कम से कम विकसित देश। क्वेश्चन नंबर थ्री, संयुक्त राज्य अमेरिका तथा सोवियत संघ ने एक दूसरे के साथ सहयोग करने पर क्या फैसला लिया? ऑप्शन ए आर्थिक सहायता, ऑप्शन बी हथियारों का स्थिर संतुलन, ऑप्शन सी द्विपक्षीय संबंध, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी हथियारों का स्थिर संतुलन। क्वेश्चन नंबर फोर, नाटो किस वर्ष अस्तित्व में आया? ऑप्शन ए अप्रैल 1949, बी मई 1955, सी जनवरी 1949, ऑप्शन डी अक्टूबर 1950। इसका सही आंसर है नाटो अप्रैल 1949 में अस्तित्व में आया, यानी आपका ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, सोवियत शक्ति क्षेत्र के तीन देशों की पहचान करो। Option A France, Spain, Germany, option B Italy, Turkey, Greece, option C पूर्वी Germany, Spain, France, option D Poland, check Czechoslovakia, Romania. तो इसका सही आंसर है option number D. Question number six, संयुक्त राज्य अमेरिका ने दो परमाणु बम कहाँ गिराए? Option A Abbottabad Pakistan, option B Hiroshima Nagasaki Japan, option C Baghdad Iraq, option D Afghanistan तुर्की। इसका सही आंसर है option B Hiroshima Nagasaki Japan. Question number seven, पहला गुट निरपेक्ष सम्मेलन कहाँ हुआ था? ऑप्शन ए जापान में, ऑप्शन बी बेलग्रेड में, ऑप्शन सी क्यूबा में, ऑप्शन डी अफ्रीका में। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी पहला गुट निरपेक्ष सम्मेलन बेलग्रेड में हुआ था। क्वेश्चन नंबर एट, जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम कब गिराया गया था? ऑप्शन ए 1945 में, ऑप्शन बी 1947 में, ऑप्शन सी 1980 में, ऑप्शन डी 1959 में। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए 1945 में।
क्वेश्चन नंबर नाइन, अप्रैल 1949 में हुई उत्तर अटलांटिक संधि को किस नाम से जाना जाता है? Option A NATO, option B SEATO, option C CENTO, option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है नाटो, आपका option A. Question number ten, द्वितीय विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ था? Option A 1946, option B 1947, option C 1944, option D 1945। आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी 1945।